नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा प्रश्न है कि मृग मरीचिका का क्या कारण है, ठीक है, मृग मरीचिका का क्या कारण है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए प्रकाश का व्यतिकरण, ऑप्शन बी प्रकाश का विवर्तन, ऑप्शन सी प्रकाश का ध्रुवण और ऑप्शन डी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसका जो सही आंसर है वह है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। जो मृग मरीचिका होती है इस इसका जो कारण है वह है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आगे बढ़ेंगे कि जो मृग मरीचिका होती है यह एक प्रकार का वायुमंडलीय दृष्टि भ्रम है जिसमें प्रेक्षक अस्तित्वहीन जलाशय एवं दूरस्थ वस्तु के उल्टे या बड़े आकार के प्रतिबिंब तथा अन्य प्रकार के विरूपण देखता है। ठीक है, तो जो मृग मरीचिका होती है इसमें क्या होता है कि यह एक वायुमंडलीय दृष्टि भ्रम है। इसमें हमें कहीं दूर दिखेगा कि एक बड़ा सा तालाब है, लेकिन जब उसके पास पहुंचेंगे तो वहां पर कुछ भी नहीं होगा, या कोई भी दूर वस्तु एक पेड़ लगा होगा उसका उल्टा दृश्य हमें बनता हुआ दिखाई देगा कि यहाँ पर बहुत बड़ा पेड़ लगा हुआ है। तो और इस प्रकार की चीज़ असल में नहीं होती है, यह कहलाता है मृग मरीचिका। ठीक है, और मृग मरीचिका जो का जो कारण है वो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसमें वस्तु का काल्पनिक और उल्टा प्रतिबिंब देखता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है। ठीक है, एक कटा हुआ हीरा है ये क्यों जगमगाता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए इसकी आणविक संरचना के कारण, ऑप्शन बी प्रकाश के अवशोषण के कारण, ऑप्शन सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। एक जो कटा हुआ हीरा है वह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण क्या होता है, जगमगाता है। आगे बढ़ेंगे कि जो हीरे का अपवर्तनांक होता है यह बहुत अधिक होता है। ठीक है, और इसकी कटाई और तराई इस प्रकार से की जाती है कि इसमें यदि कोई प्रकाश किरण प्रवेश कर जाए तो बाहर निकलने से पहला पहले उसका कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है। और जब यह प्रकाश की किरण, जैसे कोई ये हीरा है, इसमें अंदर प्रवेश की और यहीं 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 पर इसका पूर्ण आंतरिक कई बार परावर्तन हो जाता है और इसी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही जो हीरे होते हैं वह चमकते हैं। आगे बढ़ेंगे कि किसी वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित तथा पुनरावृत्ति करने की तकनीक का क्या नाम है। ठीक है, कोई भी वस्तु है इसका थ्री डायमेंशनल डिजाइन बनाना है या त्रिविमीय चित्र बनाना है तो उसकी तकनीक क्या है ये हमें बताना है। Option A audiography, option B lexicography, option C photography और ऑप्शन डी होलोग्राफी। तो इसका जो सही आंसर है वह है होलोग्राफी। ठीक है, होलोग्राफी एक ऐसी तकनीक होती है जिसे किसी वस्तु का त्रिविमीय प्रतिरूप बनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि होलोग्राफी वह तकनीक है जिसमें लेसर किरणों के द्वारा की गई फोटोग्राफी से किसी वस्तु का त्रिआयामी चित्र बनाया जाता है। ठीक है, तो होलोग्राफी में यही होता है कि लेजर टेक्निक के द्वारा किसी भी चीज का त्रिआयामी चित्र बना दिया जाता है। होलोग्राफी ध्वनि, प्रकाश या किसी भी तरंग के साथ कार्य कर सकती है और होलोग्राफी का बहुधा उपयोग अभिलेखों को संचित करने में किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फास्फोरस कोटेड पर्दे पर फोकस कर प्रतिबिंब को पर्दे पर जनित करना क्या कहलाता है। ठीक है, option A master scan, option B total scan, option C raster scan और ऑप्शन डी रडार स्कैन। तो इसका जो सही आंसर है वह है रोस्टर स्कैन। ठीक है, तो किसी एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फास्फोरस कोटेड पर्दे पर फोकस कर प्रतिबिंब को पर्दे पर जनित करना कहलाता है रोस्टर स्कैन। ठीक है, तो रोस्टर स्कैन का प्रयोग जो होता है सीआरटी में, जिसको बोलते हैं कैथोड रे ट्यूब में, मॉनिटरों में होता है। इसमें इलेक्ट्रॉन गन के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक पुंज को प्रक्षेपित किया जाता है। ठीक है, इसमें एक इलेक्ट्रॉनिक गन होती है जिससे कि इलेक्ट्रॉनिक पुंज को प्रक्षेपित किया जाता है और इसी को हम बोलते हैं सीआरटी, जिसको बोलते हैं कैथोड रे ट्यूब। आगे बढ़ेंगे कि रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती हैं। ठीक है, तो हमें बताना है कि रमन प्रभाव है इसका संबंध प्रकाश की किन किरणों से है जो कि आर पार जाती हैं। ऑप्शन ए केवल द्रवों के, ऑप्शन बी केवल प्रिज्मों के, ऑप्शन सी केवल हीरों के और ऑप्शन डी सभी पारदर्शी माध्यम के। तो इसका जो सही आंसर है वह है सभी पारदर्शी माध्यम के। तो रमन प्रभाव का, का जो संबंध है यह प्रकाश की उन किरणों से है जो सभी पारदर्शी माध्यम के आर पार जाती हैं। आगे बढ़ेंगे कि रमन प्रभाव के अनुसार एकल तरंग तरंग दैर्ध्य प्रकाश किरणें जब किसी भी पारदर्शक माध्यम जैसे ठोस, द्रव या गैस में गुजरती हैं तब इसकी प्रकीर्णित किरणों का अध्ययन किया जाए तो उसमें मूल प्रकाश की किरणों के अतिरिक्त स्थिर अंतर पर बहुत कम तीव्रता की किरणें भी उपस्थित होती हैं। इन किरणों को रमन किरणें कहते हैं। ठीक है, तो यह बताया था हमारे रमन जी ने, इसलिए इसका नाम रख दिया रमन प्रभाव और जो ये किरणें हैं इसका नाम रख दिया रमन किरणें। आगे बढ़ेंगे कि ध्वनि के पुनरुत्पाद के लिए एक सीडी, जिसको कि हम कॉम्पैक्ट डिस्क बोलते हैं, के ऑडियो प्लेयर में क्या प्रयुक्त होता है। ठीक है, सीडी का एक जो कॉम्पैक्ट प्लेयर कहलाता है, इसका ऑडियो प्लेयर में कौन सी किरणें प्रयुक्त होती हैं? Option A quartz crystal, option B titanium needle, option C laser beam और option D barium titanic ceramic. तो इसका जो सही आंसर है वह है लेजर बीम, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। आगे बढ़ेंगे कि सीडी प्लेयर में प्रयुक्त लेंस पराबैंगनी लेजर प्रकाश को उत्सर्जित करता है जो सीडी की चमकदार सतह से परावर्तित होकर ध्वनि उत्पन्न करता है।
आगे बढ़ेंगे कि दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते क्योंकि, ठीक है, तो जो दूरदर्शन के सिग्नल है यह एक डिस्टेंस तक ही मिलते हैं, इसके बाद क्यों नहीं मिलते ये हमें बताना है। ऑप्शन ए संकेत दुर्बल है, ऑप्शन बी एंटीना दुर्बल है, ऑप्शन सी वायु संकेत को शोषित कर लेती है और ऑप्शन डी पृथ्वी की सतह वक्राकार है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी कि पृथ्वी की जो सतह है वो है वक्राकार, इसलिए जो दूरदर्शन के संकेत हैं यह एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिलते। आगे बढ़ेंगे कि पृथ्वी की सतह वक्राकार होने के कारण दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते क्योंकि सिग्नल्स पृथ्वी की सतह से टकराकर आगे नहीं बढ़ पाते। ठीक है, जैसे ये हमारी पृथ्वी है और यहाँ पर कोई एंटीना लगा है, तो यहाँ से जब सिग्नल मिलते हैं तो यहाँ तो कैच करते हैं, लेकिन यहाँ के बाद वह सीधे निकल जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर फिर आगे वो सिग्नल नहीं मिलते। आगे बढ़ेंगे कि दूरदर्शन प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रेषण करने के लिए प्रयुक्त तकनीक क्या है। ऑप्शन ए आयाम मॉडुलन, ऑप्शन बी आवृत्ति मॉडुलन, ऑप्शन सी स्पंद कूट मॉडुलन और ऑप्शन डी काल विभाग बहुसंकेतन। तो इसका जो सही आंसर है वह है आवृत्ति मॉडुलन। ठीक है, तो दूरदर्शन प्रसारण में जो श्रव्य संकेत होते हैं इसको प्रेषित करने के लिए जो तकनीक है उसको बोलते हैं आवृत्ति मॉडुलन। ठीक है, तो श्रव्य संकेतों के प्रेषण हेतु आवृत्ति मॉडुलन तकनीक का प्रयोग किया जाता है। इस तकनीक से प्रसारित संकेत किसी भी प्रकार के शोर तथा विकृति से मुक्त होते हैं। ठीक है, तो इस तकनीक से जो संकेत होते हैं उसमें किसी भी प्रकार का शोर हो या कोई भी विकृति हो, यह विकृति उस पर काम नहीं कर पाती। आगे बात करेंगे कि दृष्टि पटल यानी रेटिना पर जो चित्र बनता है वो कैसा होता है। ऑप्शन ए वह वस्तु के बराबर होता है पर उल्टा होता है। ऑप्शन बी वह वस्तु से छोटा होता है और सीधा होता है। ऑप्शन सी वह वस्तु से छोटा होता है और उल्टा होता है। ऑप्शन डी वह वस्तु के बराबर होता है और सीधा होता है। तो इसका जो सही आंसर है कि वह वस्तु से छोटा होता है और उल्टा होता है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कि रेटिना पर जो वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह उल्टा, छोटा और वास्तविक बनता है। ठीक है, प्रतिबिंब बनने का संदेश दृश्य तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचता है और वस्तु हमें दिखाई देने लगती है। यद्यपि रेटिना पर बना वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा होता है, लेकिन अनुभव के आधार पर यह हमें सीधा दिखाई देता है। अगला प्रश्न है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को सीधे देखने से आंख में अपरिवर्तनीय क्षति पहुंचती है। रेटिना का जलना सूर्य की किरणों के निम्न घटकों में से किस एक के कारण होता है? ठीक है, तो जब सूर्य का ग्रहण, सूर्य, पूर्ण सूर्य ग्रहण होता है तो कहा जाता है कि हमें नग्न आंखों से नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इस समय अल्ट्रावायलेट प्रकाश के कारण जो हमारी आंखें हैं इसमें क्षति पहुंच सकती है। ठीक है, तो यही इसमें हमें बताया गया है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।